हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल पर स्वागत है। आज की कहानी का शीर्षक है धन्ना जाट। धन्ना जाट का जन्म राजस्थान के टोंक जिले के धुआं कलान नाम के गांव में एक सामान्य से जाट परिवार में हुआ था। उनका जन्म बीस अप्रैल चौदह सौ पंद्रह ईस्वी को हुआ था। उनके पिता एक किसान थे जिनका नाम रामेश्वर जाट था। उनकी माता का नाम गंगाबाई गढ़वाल था। धन्ना जाट एक उच्च कोटि के कृष्ण भक्त और कवि हुए। इन्हें धन्ना भगत और धन्ना सेठ के नाम से भी जाना जाता है। इनकी भक्ति का प्रताप ऐसा था कि स्वयं भगवान कृष्ण इनकी गायें चराने आते थे और इनके साथ भोजन पाते थे। इनके गांव दुहा कलान में सिख समुदाय के लोगों ने धन्ना जी के नाम से एक भव्य गुरुद्वारे का निर्माण करवाया है। धन्ना जी के द्वारा गाए हुए कई पदों को गुरु ग्रंथ साहिब की गुरबाणी में भी स्थान दिया गया है। धन्ना जी का जन्म एक सामान्य से परिवार किसान परिवार में हुआ था। इनके पिता मुख्य रूप से कृषि और गौ पालन का कार्य किया करते थे। एक दिन धन्ना जी के परिवार के कुलगुरु, जिनका नाम पंडित त्रिलोचन था, तीर्थ यात्रा करके लौट रहे थे तो कुछ दिनों के बाद धन्ना जी के घर पर ठहरे। पंडित त्रिलोचन शालिग्राम भगवान की सेवा किया करते थे। वे बड़े भाव से शालिग्राम शिला की सेवा करते, पुष्प अर्पित करते, इन्हें भोग लगाने के बाद ही भोजन किया करते थे। बालक धन्ना पंडित जी को यह सब करते हुए देखता था। उसे भगवान की सेवा बहुत पसंद आई। कुछ दिन बाद जब पंडित जी जाने लगे तब बालक धन्ना पंडित जी के शालिग्राम भगवान के लिए जिद करने लगा, मुझे ठाकुर जी चाहिए, मुझे ठाकुर जी चाहिए। परंतु पंडित जी अपने ठाकुर जी छोटे से बालक को कैसे दे सकते थे। धन्ना जी को उनके माता पिता ने बहुत समझाया, परंतु धन्ना जी नहीं माने। अंत में लोगों ने पंडित जी से कहा कि अरे यह तो बालक है, इसे शालिग्राम जैसा कुछ और देकर बहला दो। अगले दिन पंडित जी नदी में स्नान करने गए। वहां से एक गोल मटोल थोड़ा बड़ा सा काले रंग का पत्थर ले आए। तब वे धन्ना जी के पास आकर बोले, मैं तुम्हें अपने ठाकुर जी दे दूंगा, लेकिन मेरे पास दो ठाकुर जी हैं, बड़े ठाकुर जी और छोटे ठाकुर जी। तुम्हें कौन से ठाकुर जी चाहिए? धन्ना जी ने झट से जवाब दिया, मुझे तो बड़े ठाकुर जी चाहिए। पंडित जी की भी यही चाह पंडित जी भी यही चाहते थे कि धन्ना को वह बड़ा सा काला पत्थर ठाकुर जी बताकर दे दिया। अब ठाकुर जी को पाकर धन्ना बहुत प्रसन्न हुए। वे बड़े भाव से उनकी सेवा करने लगे। धन्ना जी गायें चराने खेतों में जाते तो ठाकुर जी अपने साथ ले जाते। धन्ना जी की माँ ने उनको बाजरे की रोटी, साग और अचार और गुड़ खाने को दिया। अब धन्ना जी ने भी निश्चय किया कि वे पंडित जी की तरह ठाकुर जी को भोग लगाने के बाद ही भोजन ग्रहण करेंगे। तब धन्ना जी ने खेत में बहुत प्रेम से ठाकुर जी को पुकार कर भोग लाया, परंतु ठाकुर जी ने भोग नहीं लग खाया।
धन्ना जी ने निश्चय किया, जब तक ठाकुर जी प्रकट होकर भोग नहीं लगाते वे भी भोजन ग्रहण नहीं करेंगे। जब ठाकुर जी ने भोग नहीं लगाया तो धन्ना जी ने शाम को वह रोटी गाय को खिला दी। तीन दिनों तक ऐसा ही चलता रहा। न ठाकुर जी भोग लगाने आए और न ही धन्ना जी ने खाना खाया। चौथे दिन धन्ना जी की माताजी फिर से रोटी लेकर आई। अब धन्ना जी खेतों में जोर जोर से रोने लगे, ठाकुर जी से गुरहाक लगाने लगे। वे बोले, आप तो ठाकुर जी हैं, आपको तो लोग रोज ही छप्पन भोग जिमाते होंगे, परंतु मैं बालक तीन दिन से भूखा और परेशान हूँ। आपको मुझ पर दया नहीं आती है क्या? मुझ पर दया करके ही थोड़ा भोग लगा लो, जिससे मैं भी कुछ खा सकूं, क्योंकि पंडित जी ने कहा है कि आपको खिलाए बिना कुछ नहीं खाना, इसलिए पहले आप खा लें, उसके बाद ही मैं खाऊं सकूंगा। धन्ना जी की भोलेपन से की गई प्रार्थना को सुनकर भगवान श्री कृष्ण साक्षात प्रकट हो गए। अपने ठाकुर जी को देखकर धन्ना जी बहुत प्रसन्न हुए। उन्होंने ठाकुर जी को माँ की दी हुई बाजरे की रोटी, साग और गुड़ खाने को दिया। ठाकुर जी बड़े चाव से रोटी खाने लगे। चार रोटियों में से दो ठाकुर जी ने खा ली। जब ठाकुर जी तीसरी रोटी को खाने लगे तब धन्ना जी ने उनका हाथ पकड़ लिया और कहा, सारी रोटियां आप ही खा जाएंगे क्या? मुझे भी तो भूख लगी है, मैंने तो चार दिनों से कुछ भी नहीं खाया। दो रोटी आपने खा ली, अब दो रोटी मेरे लिए छोड़ दो। इसके बाद ठाकुर जी मुस्कुराने लगे और बची हुई दो रोटियां धन्ना जी ने खाई। अब तो यह रोज का नियम हो गया। धन्ना जी जब गायें चराने जाते तो भोजन खेतों में जाकर ठाकुर जी के साथ ही करते। एक दिन ठाकुर जी ने धन्ना जी से कहा, तुम रोज मुझे रोटी खिलाते हो, मैं मुफ्त में रोटी नहीं खा सकता, इसलिए मैं तुम्हारा कोई काम कर दिया करूँगा। धन्ना जी ने कहा, मैं तो बालक हूँ, केवल गायें ही चराता हूँ, मैं आपको क्या काम बता सकता हूँ। तब ठाकुर जी ने कहा, मैं तुम्हारी गायें ही चरा दिया करूँगा। उस दिन के बाद से ठाकुर जी धन्ना जी की गायें चराने लगे। एक दिन धन्ना जी ने ठाकुर जी से पूछा, आप मुझे अपने हृदय से क्यों नहीं लगाते हैं? तब ठाकुर जी ने कहा, मैं तुम्हें प्रत्यक्ष हो गया हूँ, लेकिन पूरी तरह से तब तक मैं तब मैं तब मिलता हूँ जब कोई सदगुरु जीव को अपना लेते हैं। अभी तुम तक तुमने मुझे किसी गुरु की शरणागति ग्रहण नहीं की है, इसलिए मैं तुम्हें अपने हृदय से नहीं लगा सकता। तब धन्ना जी बोले, मैं तो जानता हूँ जानता नहीं कि गुरु किसे कहते हैं, फिर मैं किसे गुरु बनाऊं? ठाकुर जी बोले, काशी में जगत गुरु श्री रामानंदाचार्य मेरे ही स्वरूप में विराजमान है, तुम जाकर उनकी शरण ग्रहण करो। ठाकुर जी के कहे अनुसार धन्ना जी ने काशी जाकर श्री रामानंद आचार्य की शरणगति ग्रहण कर ली। तब उस समय धन्ना जी की आयु केवल पंद्रह सोलह वर्ष के आसपास ही थी। श्री रामानंद जी ने धन्ना जी को अपने शिष्य के रूप में स्वीकार कर लिया और उन्हें आदेश दिया कि अब तुम अपने घर चले जाओ। धन्ना जी बोले, गुरुजी अब मैं घर नहीं जा जाना चाहता हूँ, आप मुझे घर जाने का आदेश क्यों दे रहे हैं? गुरुजी बोले, अगर तुम यहाँ रहकर भजन करोगे तो केवल तुम्हारा ही कल्याण होगा, लेकिन अगर तुम अपने घर जाकर खेती किसानों करते हुए अपने माता पिता की सेवा करते हुए भजन करोगे तो तुम्हारा साथ कई जीवों का उद्धार होगा। गुरुजी के आदेश पर धन्ना जी घर लौट आए। उसके बाद जैसे ही धन्ना जी घर पहुंचे, ठाकुर जी ने उन्हें अपने हृदय से लगा लिया।
इसके बाद धन्ना जी खूब संत सेवा करने लगे। जब भी उनके गांव में कोई संत आते, धन्ना जी उन्हें अपने घर ले जाते और बड़े प्रेम से उनकी सेवा करते, उन्हें भोजन खिलाते। संतों की सेवा करने के कारण अब उनके घर दूर दूर से साधु संत पधारने लगे। धन्ना जी उन सभी का बड़े प्रेम से सत्कार करने लगे और उन्हीं उन सभी को भोजन खिलाने लगे। एक दिन धन्ना जी के पिताजी ने धन्ना जी से कहा, देखो भाई, हम लोग गृहस्थ लोग हैं, यदि महीने में एक आध बार कोई साधु आ जाए तो हम उनकी सेवा कर दिया करेंगे और उन्हें भोजन भी दे दिया करेंगे, लेकिन तुम्हारी इन साधुओं से ऐसी दोस्ती हो गई है कि हर दूसरे दिन कोई ना को, कोई साधु चला आता है और अपने साथ एक दो को और ले आता है। यह ठीक नहीं है। हम अपनी खेती बाड़ी का काम छोड़कर इन साधु की सेवा नहीं कर सकते। तुम तो अभी बालक हो, कुछ कमाते नहीं हो, तुम्हारा पालन पोषण भी हम ही करते हैं और ऊपर से तुम साधुओं को बुला लेते हो। इस प्रकार इन निठल्ले साधुओं की सेवा करना ठीक नहीं है। इसलिए एक बात का कान खोलकर सुन लो, आज के बाद यदि तुम किसी साधु को घर लेकर आए तो मैं उन्हें घर से घर में नहीं घुसने दूंगा। यदि साधु की सेवा करनी है तो पहले कुछ कमाई करो, फिर अपनी कमाई से साधु सेवा करना। पिताजी की बात सुनकर धन्ना जी उदास हो गए और चुपचाप खड़े हो गए। तब पिताजी ने धन्ना जी को डांटते हुए कहा, आज के बाद किसी साधु को घर में लेकर मत आना और जाओ खेतों में एक गेहूं बो कर आओ। खेत तैयार है, बोरी में बीज का गेहूं रखा है, इसे बैलगाड़ी में ले जाओ और खेत में बो दो। धन्ना जी ने बैलगाड़ी में गेहूं रख लिया और खेत में बोने चल दिए। धन्ना जी थोड़ी ही दूर चले थे कि उन्हें मार्ग में पांच छह साधु संतों की टोली आती दिखाई दी। धन्ना जी ने बैलगाड़ी से उतरकर उन्हें साष्टांग प्रणाम किया। संतों ने धन्ना जी को आशीर्वाद दिया और पूछा, बेटा, इस गांव में धन्ना जी का घर कौन सा है? सुना है वे जगतगुरु श्री रामानंद आचार्य के शिष्य हैं और बहुत बहुत छोटी सी उम्र में ही उन्होंने भगवान का दर्शन प्राप्त कर लिया है। हम भी उनका दर्शन करना चाहते हैं। सुनकर धन्ना जी संकोच में पड़ गए। वे हाथ जोड़कर बनी विनम्रता से बोले, महाराज, मुझे ही धन्ना अब भगत कहते हैं। संत लोग बोले, भगवान ने बड़ी कृपा की, हम जिनसे मिलने आए थे वे यहीं मिल गए। निश्चित ही आप ऐसे ही भगत है जैसा आपके विषय में सुना था। कितनी विनम्रता है आप में। चलिए आपके घर चलते हैं, वहीं बैठकर आपसे चर्चा करेंगे। धन्ना जी ने सोचा भी पिताजी ने साधुओं को घर लाने के लिए मना किया है, यदि मैं खेतों में बीज बोने के बजाय इन साधु संतों को घर ले जाऊंगा तो पिताजी आसमान सर पर उठा लेंगे और इन साधुओं को भी भगा देंगे। तब धन्ना जी कुछ विचार करके बोले, महाराज, अभी घर पर कोई नहीं है, मैं भी खेतों की तरफ जा रहा हूँ, आप भी मेरे साथ चलिए। संत बोले, ठीक है, हम तो आपसे मिलना आपसे ही मिलना था, अब आप हमें जहाँ ले जाएं हम वहीं चलेंगे।
फिर धन्ना जी उन सभी को अपने खेत में ले गए। खेत में एक पेड़ के नीचे बने चबूतरे पर साधुओं को बैठ बैठाकर बोले, महाराज आप यहीं कुछ देर विश्राम कीजिए, जब तक मैं आपके भोजन की व्यवस्था करता हूँ। यह कहकर धन्ना जी वहां से बैलगाड़ी लेकर चले गए। बैलगाड़ी लेकर धन्ना जी सीधे बने की दुकान पर पहुंचे। वहां पर उन्होंने बैलगाड़ी में जो बीज वाला गेहूं खेत में बोने के लिए रखा था उसे बनिए को बेच दिया और उनसे दाल बाटी और चूरमा बनाने का सारा सामान खरीद लिया। सामान लेकर धन्ना जी खेत पहुंचे। वहां पर उन्होंने संतों के साथ मिलकर खूब बहुत बढ़िया दाल बाटी और चूरमे का प्रसाद खाया। भगवान को प्रसाद का भोग लगाने के बाद बड़े प्रेम से उन्होंने संतों को भोजन करवाया। इसी बीच भगवत चर्चा भी होती रही। संतों को भोजन कराने के बाद बड़े प्रेम से उन्हें विदा भी कर दिया। संतों के जाने के बाद धन्ना जी सोचने लगे कि बीज वाले गेहूं को तो बेचकर संतों को भोजन करा दिया, अब खेत में क्या बोया जाए। अगर पिताजी से फिर बीज मांगने गया तो पिताजी बहुत नाराज होंगे। यह सोचकर धन्ना जी ने बोरियों में खेत बोरियों में रेत भर ली और आसपास के लोगों को दिखाने के लिए उस रेत को ही खेतों में बोने लगे। धन्ना जी ने राम राम का नाम लेते हुए शाम तक बोरियों की सारी रेत खेत में छिड़क दी। आसपास के खेतों के किसान देख रहे थे कि धन्ना जी खेतों में गेहूं बो रहे हैं, परंतु वे खेतों में रेत बो रहे थे। खेत बोने के बाद धन्ना जी बड़े प्रसन्न मन से घर की ओर चल दिए। वे सोचने लगे, खेत में तो कुछ उगना नहीं है तो देखभाल भी नहीं करनी पड़ेगी। घर पर पिताजी ने पूछा, खेत बो दिए? धन्ना जी बोले, जी पिताजी बो आया हूँ। कुछ दिन बाद धन्ना जी के पिताजी और गांव के कुछ बड़े बूढ़े लोग धन्ना जी के पास आए, बोले कि तुमने कैसा खेत बोया, ऐसी फसल तो हमने जीवन में आज तक नहीं देखी। ऐसा लगता है जैसे गेहूं का एक एक दाना नाप नाप कर एक समान दूरी पर बोया गया है और सारे ही दाने उग आए हों। इतनी सुंदर फसल तो हमने आज तक नहीं देखी, ये सब तुमने कैसे बोया? धन्ना जी सोचने लगे, ये सब उनको ताने मार रहे हैं, खेत में कुछ भी नहीं उगा होगा इसलिए ऐसी बातें बोल रहे हैं। जब धन्ना जी ने स्वयं खेत पर जाकर देखा, वहां जाकर वे आश्चर्यचकित रह गए। उन्होंने देखा जिस खेत में उन्होंने रेत बोई थी वहां पर फसल उगाई थी और ऐसी सुंदर फसल उन्होंने कभी नहीं देखी थी। फसल को देखकर धन्ना जी को भगवान की कृपा का एहसास हुआ और उनकी आंखों से आंसू निकल आए। धन्ना जी जोर जोर से रोने लगे। जब धन्ना जी के पिताजी और अन्य गांव वाले ने रोने का कारण पूछा तब धन्ना जी ने रोते हुए सारी घटना कह सुनाई। धन्ना जी बोले, पिताजी जब आपने संतों को घर लाने के लिए मना किया था और खेत बोने के लिए गेहूं दिया था, उसी दिन मुझे मार्ग में कुछ संत मिल गए। मैंने उन संतों को अपने खेत पर ठहराया और बीज वाला गेहूं बनिए को देकर संतों को भोजन करवाया। इसके बाद मैंने खेतों में रेत बो दी। रेत बोने के बाद यह फसल कैसे उग आई मुझे नहीं मालूम।
धन्ना जी के बात सुनकर उनके पिताजी के भी आंसू निकल आए। वे बोले, ए मेरा धन्य भाग जो मेरे घर में ऐसे पुत्र ने जन्म लिया। आज के बाद हम तुम तुम्हें नहीं रोकेंगे। खूब साधु संतों की सेवा करो, खूब घर पर बुलाओ, अब तुम्हें कब कोई मना नहीं करेगा। आज से मैं भी भगवान की भक्ति किया करूंगा और तुम्हारे साथ संतों की सेवा किया करूंगा। इसके बाद धन्ना जी और उनके परिवार वाले खूब साधु संत करने लगे। कुछ समय बाद धन्ना जी की उगाई हुई फसल को काटने का समय आ गया। उस फसल से उतने ही आकार की खेतों में पचास गुना ज़्यादा गेहूं निकला। यह गेहूं इतना ज़्यादा था कि उसे देखने की तक की जगह तक नहीं थी। गांव में सभी लोग धन्ना जी की फसल को देखकर आश्चर्य करने लगे। अब धन्ना जी और उनका परिवार अपनी क्षमता के अनुसार खूब संत सेवा और भगवान की भक्ति करने लगे। उनके घर हमेशा साधु संतों का तांता लगा रहता। साधु संतों की बड़ी बड़ी जमातें आती। धन्ना जी बड़े प्रेम से उन सभी को स्वीकार और सत्कार करते। अब धन्ना जी जब भी खेतों में फसल बोते, हर बार ऐसी ही फसल होने लगी। जब धन्ना जी अपने गांव के बड़े किसान बन गए, गांव के सभी लोग धन्ना जी को चमत्कारी संत मानने लगे और उनके खेतों की मिट्टी को भी चमत्कारी मानने लगे। अब जिन खेतों में पर्याप्त फसल नहीं होती, वे लोग धन्ना जी के खेतों की मिट्टी ले जाकर अपने खेतों में छिड़क लेते, जिससे उनकी फसल भी अच्छी होने लगी। एक बार भगवान ने धन्ना जी की परीक्षा लेने की सोची। धन्ना जी के गांव में अकाल पड़ गया। धन्ना जी बड़े किसान थे, उनके पास बहुत खेती थी। अब अन्न के भंडारे भरे थे। अकाल के कारण के गांव और आसपास के क्षेत्रों के ब्राह्मण, संत, गरीब और जरूरतमंद लोग धन्ना जी के पास मदद की उम्मीद लेकर आने लगे। धन्ना जी ने भी उन्हें दोनों हाथों से भंडारे लुटाने लगे। कभी कोई जरूरतमंद उनके घर से खाली हाथ नहीं लौटा। धीरे धीरे धन्ना जी का अन्न का भंडार समाप्त होने लगा, परंतु धन्ना जी ने निश्चय किया, जब तक उनका उनमें सामर्थ्य है वे किसी भी जरूरतमंद को निराश नहीं करेंगे। अपना सब कुछ बेचकर भी वे लोगों की मदद किया करेंगे। धन्ना जी की संत सेवा से प्रसन्न होकर एक दिन उसके पास संत के वेश में स्वयं ठाकुर जी आ गए। संत ने उन्हें तुम्बा तुम्बा जिससे कमंडल बनाया जाता है के बीज दिए और कहा, धन्ना जी इन बीजों को अपने खेतों में बो दो और जब इनकी फसल पक जाए तो उससे जो भी पर्याप्त हो उसे लोगों की सेवा में खर्च करना। धन्ना जी ने ऐसा ही किया। संत की आज्ञा से उन्होंने तुम्बा के बीज खेतों में बो दिए। गांव के लोग कहने लगे, लगता है धन्ना जी पागल हो गए हैं, ऐसा भीषण अकाल में फसल बो रहे हैं और वो भी तुम्बा की। इस कड़वे तुम्बे को तो पशु भी नहीं खाते, यह तो केवल कमंडल बनाने के काम आता है। ऐसी फसल यदि उग भी गई तो उसका क्या फायदा। परंतु धन्ना जी ने संत के कहे अनुसार अपने खेतों में तुम्बा के बीज बो दिए। कुछ दिन बाद तुम्बा फसल उग गई। सभी लोग आश्चर्य करने लगे, ऐसी भीषण अकाल में बिना पानी के कोई फसल कैसे उग सकती है। कुछ ही दिनों में धन्ना जी का खेत हरा भरा हो गया।
इसी बीच धन्ना जी जरूरतमंदों की सेवा करते रहे। धन्ना जी ने अपना सारा भंडार लुटा दिया। उनके घर में जो फसलों के बीज रखे थे वो भी उन्होंने संतों को भोजन के लिए दान दे दिए। अब उनके पास अपने परिवार के गुजारे लायक कुछ भी नहीं बचा था। गांव के लोग कहने लगे, बड़ा मूर्ख है जो सारा धन लुटा दिया, अपने परिवार के लिए कुछ भी नहीं रखा और इतने में फसल भी कोई तो बोई तो तुम्बा की, जिसे खा भी नहीं सकते। धन्ना जी को लोगों की बातों से कोई फर्क नहीं पड़ा, तो वे भगवान का नाम लेते रहे और लोगों की मदद करते रहे। एक दिन ऐसा आया जब धन्ना जी खेतों में लगी फसल पक गई। उनके खेत में बड़े बड़े तुम्बों के फल दिख रहे थे। धन्ना जी ने सोचा, अब दान करने को कुछ तो है नहीं है, अब इन तुम्बों से कमंडल बनाकर संतों को दिया करेंगे। धन्ना जी खेतों में लगे सभी तुम्बों के फल तोड़कर घर ले आए। घर आकर जैसे ही उन्होंने एक तुम्बा को कमंडल बनाने के लिए काटा, उन्होंने देखा यह तुम्बा हीरे मोती जवाहरात और कीमती रत्नों से भरा हुआ था। तुम्बा को कीमती रत्नों से भरा देखकर वे आश्चर्यचकित रह गए। उनके पास तो तुम्बा की पूरी फसल थी। उन्होंने देखा सभी तुम्बों में से ऐसे कीमती रत्न भरे हुए थे। अब उनके पास इतने कीमती रत्न और जवाहरात हो गए जितने किसी राजा के पास भी नहीं थे। इस चमत्कार को देखने के बाद धन्ना जी को उन संत की याद आई जिन्होंने उन्हें तुम्बा के बीज दिए थे। उन संत ने कहा था कि इस फसल से जो भी प्राप्त हो उससे लोगों की सेवा करना। अब धन्ना जी उस धन से लोगों की सेवा करने लगे। फिर वे दोनों हाथों से लोगों की मदद करने लगे। उस समय वह अकाल भी कई वर्षों बाद तक चला। उस समय धन्ना जी ने अपने घर में आसपास के कई गांवों में लंगर शुरू करवा दिया। आसपास के करोड़ों गांवों के लाखों लोग वर्षों तक धन्ना जी के लंगर में तीनों समय भोजन किया करते थे। धन्ना जी ने अपने जीवन काल में कई मंदिर, बावड़ियां, तालाब और धर्मशालाएं भी बनवाई। इस तरह से साधु संतों और जरूरतमंद लोगों की मदद की। लोग धन्ना जी को धन्ना सेठ कहकर बुलाने लगे। धन्ना जी जैसा धनी आज तक कोई नहीं हुआ। धन और मन दोनों के धनी थे। आज भी उनके नाम पर धनी लोगों को धन्ना सेठ की उपमा दी जाती है।